हुआ और तो हम आज एर ड्राइक क्ले से आज हम एक मस्रूम हाउस बनाने वाले जो कि बहुत क्यूट और कवाई वह तो जो दीस हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं पहले हमें लेना है ग्रीन क्ले जिसे निकाल दूगी पूरी तरीके से हमें यह क्रीम कल्स निकाल लेना है। गुलोगोल करें इसे प्रस कर दीना क्योंकि हमें कुछ ग्राश टैप कर बनाने क्योंकि जो मस्रुम हाउस बनाएंगे वह इसी ग्राश पर रखेंगे। इस टाइप से हमें इसको चप्ता करते जाना है तो गाइस हमें इस तरीके से ग्रास बना लेना तो अभी हमें ग्रास तो बना लिए हमें साइड में लखना है और हमें लेना है येलो क्ले हमें येलो क्ले को पूरी तरीके से निकाल के तो हम निकाले के अपाञ होगा है कि हमना इस तरिके से शेड्सा मैं निकाले लिए। फिर हमें के कने निकाल झाल लिए थे से इसार गॉला लिए सेंव हमें इस तरीके से सेव देना है जिस तरीके से उन प्रसाथ हुआ Landा स्भ Speech को टेंक में तबर सिर आख देना देना आप मैंश कर नपनार चाहिए लेँ रे doivent किसने या अब मैं इसका रूप पनाने के लिए के लिए हमें ईसका रूप बनाने में पिंट चरहा वाप और पिंट करेंजी हुने अन्ताक कर लेए तोड़ा सपिंका ये ले लेना अरो में इसका रूफ कुछ इस तरीके से बनागे लेना एक रूफ बनाने के बाद हम उसके चिपका देना इस तरीके से पिंक इलर का रूफ बना लेना बैसे भी हमारा हाउस का रूफ क्यूट तो लगी रहा था एक नुसे और बनाने के मांने का क्कया उसमें राइबिट के कान मना दें मैंने इस तरीके से इसके मश्रूम हाउस में के रूफ में इस तरीके का राविट के येर्स बना लिए और फिर मैंने का किया ग्रूप ले लेके ब्लू क्ले लेके मैंने इसके विंडोस बना दिये रूफ के ऊपर भी मैंने इसके विंडोस बना दिये तो इस तरीके का हमें विंडोस बना लेना है फिर हमें क्यों करना है वाइट कलर चाहिए और वाइट कलर से जो हमने राविट के कान बना थे उसके अंदर वाइट कलर भी डाल देने इस तरीके से हम दोनों कान में वाइट कलर डाल देंगे अब हमें इस मश्रूम के डोर बनाने के लिए हमें परपल कलर चाहिए अब परपल कलर बहुत आट था है यूं Rebel से मैंने थो रिखे अज़ित लिए और उसमें से मिक्स कर दिया ताकि वह थोरा लाइट वन जाया इस तरीके से महान इसे मिक्स कर दोंगी मिक्स करने के बाद हमें इस तरीके से हमें डोर का सेप देजिए झाए अब फिर उसे लगा देना है इस्टिक करके वो डूर लगा देना है फिर हमें क्या करने एक टूल देना है और डूर जैसा लुक देना है उसे इस तरीके से हम अपने डूर का लुक देदेंगे फिर हमें क्या करना है वाइट क्ले से इस चोटे से वाइट कलर से शर्ड कर बनाके हम उसमें स्टिक कर देंगे तो देखें गाईस हमारे मस्रूम का क्यूट सा गेट वे बन जाते हैं कितना क्यूट लग रहा होता है फिर गा अब फिर हमें वाइट कलर लेके इसको लाइन कर देरा है जिसके मैं आपको करते हूं दिखा रही हो जिसको ऑओ साइड में ऐसे आउतलाइन कर देरा है और नीचे भी हमें सेम इसी तरीके से आउैन कर देदा है हम क्या करेंगे हम विंडो के अंदर इस तरीके से हम एक क्ले से लाइन बनाके हम उसके अंदर चिपका देंगे मैं तरह और वाइट कले लिया फिर मैंने कर दिया उसका इस तरीके से हमने पलस बना दी अंदर और इस तरीके से देखिया हमारे विंडो का फाइनल लूक कितना क्यूट लग रहा था फिर हमें क्या करना है कि वाइट प्ले से हमारा एक और काम आए हाँ वाइट प्ले से हमें क्या करना है छोटे छोटे टॉस बनाके हमें अपने रूफ पे चिपकाते जाना है इस तरीके से इसे बहुत सारे वाइट क्ले लेके हमें गोला बनाके उस पर प्रेस करके हमें छोटे-छोटे से पॉस बनाके उस पर चिपकाते जाना है तो देखिए गाइस हमारा रूफ और कितना क्यूट लग रहा होता है हमारा जैसे लग रहा कि है मुस्रूम ग्राविट हाउस है और जाता तरह तो हमें से वाइट क्ले की ही जरूरत आ रही है फिर हमें इसके ब्रैग्रावंड के लिए भी वाइट कलर की ही जरूरत परेगी तो गास बैकग्राण्ड बनाने के लिए हमिन क्या करना है इसे छोटे छोटे लोड पना देने हैं इस तरीके सिर्वा will कि पहले चाट बना ले बकार गने याँ देखें बहुत लंबा डंड न Mov Sarah ऐस हमें बहुत लंबी बाहुन बना ले लीन एक हमेन कोना में और फिर हम अपने बैग्राउंड को एक्के करके इन लाइन्स को चिपकाते जाएंगे और फिर हमें बीज से इसे चिपका देने जो हमने पहले एक लाइन बनाए थी उसे हमें इस तरीके से चिपका देना है तो आपको दीकर होगा कि हमारे बैग्राउंड किना अच्छा बन गया इस तरीके से अब हमें क्या करना है अब ब्राउंड क्ले लेना है कि अजिए श्मंच में दूर्व क्ले लिया अब हमें क्या कर ने ब्राउंड क्ले कर ने राउंड करके हमें उसे चेपाची जैसा बना लेना है कि प्रेस्ट करके करना इसके सामने सामने में जप्काते जाना धर्यूंगर गिास करने जुप कर दा अब वहारा मुष्टूम इसका बेकरावन एंड विंडो इसका रोस अब कुछ लग रहा अब हमें क्या करना है क्यों नहीं मैं पहले से एड्रा ख्ले से क्यूट सी राबिट बना रहा रहा थे जोंके एक हप्ट पक्री है और यह चीज मैंने रेड और वाइट को मिक्स करके जैदा तो आप पे अपने घर पे यह राबिट बना सकते हैं फिर हम यहाँ पर ऐसे करके चिपका दिया तो तो हमारा यह पूरा मश्रूम हाउस त्यार हो चुका है तो वैसे भी यह मश्रूम हाउस के रूप को देख रहे हूं रैबिट है इसलिए मैंने यह रैबिट का ही घर है इसलिए मैंने इसके रूप की कान को रैबिट बना दिया इसलिए गाईस हमारा पूरी तरीके से ये मश्रूम हाउस त्यार हो चुक है तो गाईस मेरे मश्रूम हाउस कैसा लगा आप कमेंट करके जरू बएताना और अगर अच्छा लगा तो लाइक चरू करना अग अगर मेरे चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना तब तक लिए बाई गाइस